Hello friends, welcome to my YouTube channel Spicy Sugar. If you are new on my channel, subscribe my channel for more recipes. आज हम बनाएँगे आलू मटर की सब्ज़ी और पूरी। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिया है आटा। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी दो कप मैदा। और थोड़ा नमक। अब हम इसमें दो चम्मच तेल डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अब हमें इसे अच्छे से गूंद लेना है। आटा गूंद के रेडी हो गया है। अब हम इसे थोड़ी देर ढक के रख देंगे। यहाँ पे मैंने ले लिया है मटर। मैंने इसे पाँच से छः घंटे पानी में भिगो के रखा था। अब हम सारे आलू और मटर को कुकर में डाल के तीन से चार सीटी तक ले लेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, आलू और मटर पक चुके हैं। अब हम करी बना लेंगे। सबसे पहले तेल गरम करके मैं डाल रही हूँ थोड़े खड़े मसाले और एक चम्मच जीरा। उसके बाद हम डाल देंगे प्याज और अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज होते ही हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। प्याज अच्छे से फ्राई हो चुका है, अब हम इसमें डाल देंगे टमाटो प्यूरी। टमाटर पकते ही मैं इसमें डाल दूँगी हल्दी पाउडर, रेड चिली पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। अब इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के हमें सारे मसाले अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा कूटा हुआ काली मिर्च पाउडर।
जैसे कि आप देख सकते हैं, मसाला फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे आलू और मटर। मैंने यहाँ पे आलू को क्रश कर लिया है ताकि हमारे आलू मटर की सब्ज़ी ग्रेवी रहे। स्वाद अनुसार नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा पानी। अब हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच गरम मसाला। अब मैं यहाँ पे डाल दूँगी थोड़े कोरिएंडर लीव्स। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे आलू मटर की सब्ज़ी रेडी है। अब हम पूरियाँ बना लेंगे। ऐसे करके हम सारी पूरियाँ बना लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे।